एक नगर की, एक नगर की, नगर की पूर्व दशकों की जनसंख्या, पूर्व दशकों की जनसंख्या इस प्रकार है, इस प्रकार है, ठीक है। वर्ष 1981 में, वर्ष 1981 में, वर्ष 1981 में 20,000 व्यक्ति थे, 20,000 व्यक्ति थे, ठीक है। वर्ष 1991 में 10 साल बाद, वर्ष 1991 में 10 साल बाद जो जनसंख्या बढ़ोतरी हो गई वो 24,500 हो गए ना भाई। बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? 1981 में जनसंख्या कितनी थी? 20,000 थी। 1991 में कितनी होगी? 24,500 हो गई, ठीक है। और वर्ष 2001 में अगर बात करें, वर्ष 2001 की अगर बात करते हैं तो जनसंख्या 29,500 हो गई, ठीक है। और यदि हम बात करें वर्ष 2011 में, वर्ष 2011 में यदि बात करें तो जनसंख्या हो गई 35,200, यानी लगातार हर 10 साल पे जनसंख्या बढ़ ही रही है, ठीक है। तो पूछ रहा है कि इस नगर की, इस नगर की वर्ष 2021 तथा 2031 में, 2031 में जनसंख्या ज्ञात कीजिए, जनसंख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नोट कर लीजिए, यही क्वेश्चन है। कहेंगे सर इतना लंबा क्वेश्चन जेई में आता है क्या? नहीं, इतना लंबा क्वेश्चन नहीं आता है, सिर्फ वहां पर दो दशक दे देगा और उसके आगे पूछ लेगा कि 2021 वाला बता दीजिए, ये जेई में क्वेश्चन पूछेगा। बट यहां पर आपको समझने के लिए थोड़ा सा हम कई दशक का इसमें दे दिए हैं कि ताकि क्वेश्चन समझ में आ जाए। देखिए ध्यान समझिए, क्वेश्चन कह रहा है कि कोई एक नगर है और उस नगर की पूर्व दशकों की जनसंख्या दी गई है। जैसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में जो जनसंख्या थी वो 20,000 व्यक्ति थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, सॉरी उन्नीस सौ इक्यासी में 20,000 व्यक्ति थी और वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में 24,500 व्यक्ति हो गई। वर्ष 2001 में 29,500 हो गया।
वर्ष 2011 में 35,200 हो गया और इस नगर की वर्ष 2021 और 2031 में जनसंख्या पूछ रहा है। तो सोचा सोचिए कि वर्तमान में जो ये लास्ट होता है ना, यही वर्तमान जनसंख्या है, यानी कि वर्तमान 2011 चल रहा है और 2011 में 35,200 व्यक्ति है जो लास्ट वाला है, ठीक है। तो यहां पर जो P की वैल्यू हो जाएगी क्या हो जाएगी, 35,200 P की वैल्यू यानी वर्तमान जनसंख्या। भाई फार्मूला हम लोग यहां पर क्या यूज करेंगे, फार्मूला यहां पर हम लोग P N equal to P plus क्या कर यूज करेंगे, एन आई ए, यही यूज करेंगे फार्मूला। तो इसका मतलब है कि यहां पर P इक्वल टू जो वर्तमान जनसंख्या है वो 2011, ठीक है, 2011 35,200, तो यानी 35,200 हमारी P हो गई वर्तमान जनसंख्या। नगर वर्ष की 2021 और 2031 की पूछ रहा है, यानी कि ग्यारह से 21 के बीच, यानी कि एक दशक, तो n की वैल्यू यहां पर वन हो गई, एक दशक, ठीक है। इसमें अगर दशक की बात करें, एक n इक्वल टू वन, यहां पर एक दशक आया, एक दशक, एक दशक, हर दस दस साल पर, यानी कि n की वैल्यू यहां पर तीन आ गई, ठीक है, क्योंकि तीन दशक के बाद यहां पर वैल्यू आई। 2011 के बाद डायरेक्टली 2000 अगर आप 21 निकालेंगे तो यहां पर एक दशक हुआ, यानी कि n की वैल्यू वन, ठीक है। अगर 2011 के बाद डायरेक्टली 2031 निकालते हैं तो कितना दशक का अंतर हुआ, दो दशक का, 2011 से 21, 2021 से 31, यानी दो दशक, n की वैल्यू दो, ठीक है। अब कहेंगे सर ये आईए जो बढ़ोतरी है प्रति दशक, जो बढ़ोतरी औसत औसत बढ़ोतरी है, औसत बढ़ोतरी की अगर बात करते हैं, यहां पर हम डायरेक्टली अगर आपको निकलवा, देखिए अभी मैं डायरेक्टली बता रहा हूं, देखिए अगर इसमें हम लोग अंतर देखें तो यहां पर कितना हुआ, 4500 का डिफरेंस आया, यानी कि प्रति दशक जो बढ़ोतरी है वो 4500 हो गई। उन चौबीस पांच सौ में से उनतीस पांच सौ निकालेंगे तो यहां पर 5000 की बढ़ोतरी हुई, कितनी, 5000 की बढ़ोतरी हुई, ठीक है। और 29,500 से यदि हम 29,500 में से क्या करें, यहां पर निकालें तो ये हमारा सत्तावन सौ की बढ़ोतरी होती है, ठीक है। यानी कि बढ़ोतरी जो प्रति दशक हो रही है, यदि इन तीनों का एवरेज ले लें, एवरेज अगर हम लोग निकालें, औसत निकाल लें, तो जो रिजल्ट आएगा वो आईए की वैल्यू हो जाएगी। तो यहां पर हम चाहें ना तो डायरेक्टली भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आई? बात बात समझ में आई? तो यहां पर हम चाहें तो इसको डायरेक्टली वैल्यू को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहीं से आइए थोड़ा सा देखते हैं, यहां पर एक बार कैलकुलेशन कर लें सिस्टमेटिकली तरीके से, ठीक है। चाहे तो इसको डायरेक्टली निकाल सकते हैं। देखिए डायरेक्टली निकालने में क्या है, कुछ नहीं रखा है। डायरेक्टली निकालने में यहां पर जो P की वैल्यू है वो P की वैल्यू हम लोग यहां पर क्या करेंगे, अलग से लिख लेंगे, और IA की वैल्यू यहां पर अलग से। लेकिन एक टेबल बनाइए जो इसका एक सीक्वेंस है सॉल्व करने का। सीक्वेंस यही है कि पहले यहां पर हम क्या लिखेंगे, दशक लिखेंगे। पहले क्या लिखेंगे, दशक लिखेंगे। जो ये वर्ष चल रहा है यानी कि उन्नीस सौ इक्यासी।
ठीक है, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे, यानी कि 2001, 2001, 2011, ठीक है, और 2011 हो गया, ठीक इस प्रकार से। अब इसमें अगर हम लोग यहां पर देखें, यहां पर देखें जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, ये पॉपुलेशन पी हो जाएगा। पॉपुलेशन पी यानी कि जनसंख्या उन्नीस सौ इक्यासी में कितना हुआ, बीस हजार हो गया, बीस हजार, और उन्नीस सौ इक्यानवे में चौबीस हजार पांच सौ, चौबीस हजार पांच सौ लिखेंगे, ये ज्यादा लिख दिए क्या, ठीक है। और उसके बाद यहां पर दो हजार एक में उनतीस हजार पांच सौ, उनतीस हजार पांच सौ और इसमें पैंतीस हजार दो सौ, ठीक है। अब यहां पर अगर बढ़ोतरी की बात करते हैं आप, ठीक है, बढ़ोतरी की अगर बात करते हैं, ठीक है, जनसंख्या में बढ़ोतरी, जनसंख्या में बढ़ोतरी, बढ़ोतरी, अभी औसत बढ़ोतरी नहीं निकाल रहे हैं, सिर्फ बढ़ोतरी निकाल रहे हैं। तो अगर बढ़ोतरी देखेंगे तो ये हो जाएगा आपका पैंतालीस सौ, चार हजार पांच सौ, ये पैंतालीस सौ बढ़ोतरी हो गई उन्नीस सौ इक्यानवे में। दो हजार एक में पांच हजार बढ़ोतरी हो गई और दो हजार इसमें कितना हुआ, सत्तावन सौ बढ़ोतरी हो गया। अगर इसमें हम लोग औसत बढ़ोतरी निकालें, यदि हम लोग औसत बढ़ोतरी निकालते हैं, औसत बढ़ोतरी यदि निकालते हैं आई ए, तो आई ए की जो वैल्यू आएगी इसका औसत कर देंगे, यानी कि पैंतालीस सौ प्लस पांच हजार प्लस सत्तावन सौ, ठीक है, डिवाइड बटा तीन, एक दो तीन है इसलिए सत्तावन सौ बटा तीन कर देंगे। जब इसका औसत निकालते हैं तो औसत कितना नहीं आता है, पैंतालीस सौ। कैलकुलेटर लिए रहिएगा, कैलकुलेटर ssc je में सेकंड पेपर में अलाउ है, ठीक है, फर्स्ट पेपर में तो नहीं अलाउ है, तो फर्स्ट पेपर में उतना कैलकुलेशन वाला आएगा नहीं, सेकंड पेपर में आएगा, ठीक, इसलिए अलाउ है। तो ये आ जाएगा आपका जो है पांच पैंतालीस सौ, पांच हजार और प्लस सत्तावन सौ, तो आ जाएगा पांच हजार साठ। कितना आ जाएगा, आई ए इक्वल टू कितना आ जाएगा, पांच हजार सड़सठ आ जाएगा, साठ नहीं सड़सठ, ठीक है। तो आई ए की वैल्यू यहां से हमारी निकल के आ गई पांच हजार सड़सठ, ठीक है, आई बात समझ में। और जो यहां पर दशक बात करते हैं वन वन हर दस साल पर है, तो यहां पर एन की वैल्यू क्या हो जाती है, तीन। अब जरा देखिए ये हमारा आई ए निकल गया, ठीक है। अभी हमें क्या निकालना है कि जो यहां पर प्रेजेंट टाइम पॉपुलेशन है, जैसे हमें दो हज़ार ग्यारह से किसका निकालना है, दो हज़ार इक्कीस के बीच। यदि हमें ग्यारह के बाद ठीक दो हज़ार इक्कीस निकालना है, वर्ष दो हज़ार इक्कीस में कितनी जनसंख्या होगी, तो पॉपुलेशन पी क्या हो जाएगा यहां पर, ये वर्तमान जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह वाली पी की वैल्यू, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस का निकाल रहे हैं तो यानी कि एक दशक, यानी कि एन की वैल्यू यहां पर वन हो जाएगी, ठीक है। तो यानी कि वैल्यू वन क्यों, क्योंकि ग्यारह के दस इक्कीस दस ही साल हुआ, तो एक दशक, और पी के वैल्यू पैंतीस हजार दो सौ, आई ए की वैल्यू पचास सड़सठ निकल के आया है औसत बढ़ोतरी दर। तो यहां पर हम लोग दो हजार इक्कीस की जनसंख्या निकाल सकते हैं। तो इसमें क्या लिखेंगे हम लोग कि लिखिए कि वर्ष वर्ष 2021 में में नगर की नगर की अनुमानित जनसंख्या, नगर की अनुमानित अनुमानित जनसंख्या, ठीक है। तो यहां पर देखिए P इक्वल टू कितना हो जाएगा, पैंतीस हजार दो सौ, ठीक है। और ग्यारह से देखिए 2000 हम लोग 11 से 2021 का निकाल रहे हैं तो n की वैल्यू वन, ठीक है। और जो हमारा आई ए की वैल्यू है वो आ जाएगा कितना, तीन हजार, कितना आ रहा है, तीन हजार सड़सठ, ये हम लोग निकाले भी है, ठीक है। तो यहां पर दे रखा है तो इस फार्मूले में पुट कर देंगे P N equal to P plus N I A. इसमें जब वैल्यू को पुट करते हैं तो P की वैल्यू कितनी है, पैंतीस हजार दो सौ प्लस एन की वैल्यू वन गुणे तीस, तीस हजार तीन हजार सड़सठ, ठीक है। एक मिनट, गड़बड़ कुछ है क्या भाई, तीन हजार कितना है, पांच हजार सड़सठ है, सॉरी पांच हजार सड़सठ है, ये पांच हजार सड़सठ कर दीजिए, ठीक है, पांच हजार सड़सठ, ठीक है। तो यहां पर ये हमारी जनसंख्या निकल के आ जाएगी वर्ष 2021 के लिए। अब यही अगर क्या करते हैं हम लोग 2000 अगर हम लोग इकतीस के लिए निकालें, 2000 अगर हम लोग 31 में नगर की नगर की अनुमानित जनसंख्या, बाकी सब कुछ वही रहेगा, अनुमानित जनसंख्या अगर निकालते हैं तो जरा देखिए वर्तमान जनसंख्या हमें किसकी दी गई है, वर्तमान जनसंख्या हमें 2011 की दी गई। अब डायरेक्टली किसका निकल रहा है, 2031 का। एन इक्वल टू यहां पर दो हो जाएगा क्योंकि दो दशक बीत रहा है। कितना दशक बीत रहा है भाई, दो दशक बीत रहा है। तो P N equal to P plus N I A, तो यहां पर हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे। पी की वैल्यू क्या, पैंतीस हजार दो सौ प्लस दो गुणे पांच हजार सड़सठ, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका पी एन की वैल्यू, इसका भी निकल जाएगा। अब बताइए किसी को कोई डाउट है, किसी को कोई डाउट है बताइए, किसी को कोई डाउट है तो बताइए। चालीस दो सौ सड़सठ व्यक्ति, किसी को कोई डाउट है तो बताइए। और ये आ जाएगा पैंतालीस तीन सौ चौंतीस। किसी को कोई डाउट है तो बताइए। तो 2000 अगर हम बात करें 2021 और 2011, ठीक है, ये 2021 है और ये 2031 है। 2011 में वर्तमान जनसंख्या ये थी, ठीक है। किसको डाउट है एक बार दोबारा बता दें। देखिए फिर समझिए, ये नोट कर लीजिए फिर बताते, इसको नोट कर लीजिए पहले, इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए फिर बता रहे हैं। चलिए इसको नोट हो गया, सॉरी, ठीक, जरा देखिए पीछे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा था, किसी एक नगर की वर्ष पूर्व दशकों की संख्या दी गई है, तो समझ में आया होगा कि ये जनसंख्या दी गई है पिछले दशक की, ठीक है। और कह रहा है इस इस नगर की वर्ष 2021 यानी एक, एक ग्यारह तक दो, सन 2011 तक जनसंख्या दिया गया है पैंतीस हजार दो सौ व्यक्ति। आगे की पूछ रहा है 2021 और 31 की, यानी कि आगे दस एक दशक के बाद फिर एक दशक के बाद पूछ रहा है, तो यानी कि वर्ष 2011 से 2021 पूछेगा, तो इसका मतलब एक दशक बीता, डायरेक्टली 2000 से 2031 ही निकलेगा, ठीक है। आप 2021 से 31 निकाल सकते हैं, बट अगर 2011 दे रखा है तो 31 ही निकालेंगे, तो n की वैल्यू यहां पर दो यानी दो दशक हो गई, ठीक है। अब क्या होगा कि यहां पर जो दशक है वो डला रहेगा, जनसंख्या जो दी रहेगी वो तो वही रहेगी। जनसंख्या में हमें बढ़ोतरी निकालना है क्योंकि हमें आई ए की वैल्यू निकालनी है। आई ए जो होता है वो प्रति दशक औसत बढ़ोतरी होता है। औसत बढ़ोतरी का मतलब यह है कि बढ़ना, कितना बढ़ना, जरा देखिए जनसंख्या में वृद्धि होना। जैसे दो उन्नीस सौ इक्यासी में बीस हजार थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में पैंतालीस सौ वृद्धि हो गई, ठीक है। अब इसमें से घटाए हैं तभी ये पैंतालीस सौ आया है, क्योंकि इक्यासी में कितना था, बीस हजार था, इक्यानवे में कितना हो गया, पैंतालीस सौ बढ़ गई जनसंख्या। अब इक्यानवे से दो हजार एक जाने में यानी एक दशक में पांच हजार की वृद्धि हो गई, तभी तो ये उनतीस हजार पांच सौ हो गया। और 2001 में जो है 2011 के बीच इसमें भी सत्तावन सौ की वृद्धि हो गई, इसीलिए पैंतीस हजार दो सौ हो गया। तो जितनी वृद्धि हो रही थी इन वृद्धियों का क्या किए, औसत ले लिए, यानी कि पैंतालीस सौ पांच हजार प्लस सत्तावन सौ डिवाइड बटा तीन, तीन क्या है, औसत डाले हैं, तीन क्या किए, औसत लेने के लिए डिवाइड बटा तीन। तो यहां पर आई ए इक्वल टू पचास, आप सभी में तीन मत करना, अगर ये चार चार बढ़ोतरी निकल के आएगा तो चार से औसत निकालने में जितनी संख्या उतनी संख्या से भाग देना पड़ता है, ठीक है। तो आई ए क्या हो जाएगा, पचास सड़सठ निकल के आ गया औसत बढ़ोतरी दर।
ओके, अब हमें क्या निकालना है कि 2011 से 21 के बीच निकालना है। 2011 वर्तमान जनसंख्या, वर्तमान जनसंख्या कितनी, 35,200, ठीक है। 2011 से निकाल रहे हैं तो 35,200 वर्तमान जनसंख्या 2011 की। 11 के बाद ठीक 21 निकाल रहे हैं तो 11 10 21 यानी कि 10 साल, 10 साल का मतलब एक दशक यानी कि n की वैल्यू 1, n की वैल्यू 1 हो जाएगी यहां पर 35,200 पी पॉपुलेशन हो जाएगा और आई ए की वैल्यू पचास सड़सठ, तो यहां पर ये वाली हमारी वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो वर्ष 2021 में नगर की अनुमानित जनसंख्या अगर हम लोग निकाल रहे हैं P plus N I A, तो P की वैल्यू 35,200 प्लस 1, N की वैल्यू 1, उसका रीजन क्या है 2011 से 2021 के बीच n इक्वल टू 1 होगा। पचास सड़सठ यहां पर आई ए की वैल्यू पुट करेंगे तो चालीस दो सौ सड़सठ व्यक्ति आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर यहां पर अगर बात करें वर्ष 2031 में नगर की अनुमानित जनसंख्या, देखिए 31 आ गया, चाहे वह 31 के बाद 41 आ जाए, लेकिन हमें वर्तमान जो जनसंख्या क्वेश्चन में दिया होगा हमें उसी के आधार पर निकालना होगा। वर्तमान जनसंख्या 2011 का ही दिया गया है, 11 10 21 10 31, यानी कि n की वैल्यू 2 हो जाएगी, क्योंकि 11 के बाद डायरेक्टली 31 निकाल रहे हैं अब, क्योंकि 21 का तो निकल चुका। अगर हम यहां पर 21 से निकालते तब यहां पर n इक्वल टू वन हो जाता, लेकिन ये जो p की वैल्यू है तब यहां पर चालीस दो सौ सड़सठ रखते, लेकिन ऐसा नहीं करते क्योंकि क्वेश्चन में दिया गया है पॉपुलेशन पी 2011 ओरिजिनल वाला। तो हम लोग यहां पर जो है निकालते तो दशक अगर देखेंगे तो यहां पर n इक्वल टू टू हो जाएगा। उसका रीजन ये है क्योंकि यहां पर क्या है दशक दो हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर हमने इसको रखा p की वैल्यू और ये रखकर हम लोग पी एन निकाल लिए 2031 के लिए, तो 21 और 31 के लिए निकल गया, ठीक है। इसी तरह से एमसीक्यू में जब क्वेश्चन आएगा दो लाइन का क्वेश्चन होगा और वहां पर हम दशक निकालकर और डायरेक्टली उसी में गुणा कर देंगे, ठीक। तो चलिए उसको भी करेंगे, जब एमसीक्यू सॉल्व करेंगे तो वो भी क्वेश्चन आएगा, ठीक, मेरे दिमाग में है, वो भी सब क्वेश्चन लाएंगे जितने जेई में क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलिए ओके, तो इसको ध्यान में रखिएगा, एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, और भी क्वेश्चंस अगर आपके पास बुक वगैरह होंगे पुरानी तो कर लीजिएगा, बाकी जो है हम आपको करवाएंगे ही, ठीक है। कल आपकी इसकी दूसरी और तीसरी चौथी पार्टी में पूरे सातवीं विधि तक पूरा कल कवर कर देंगे, ठीक, कल की क्लास में। हाँ बताइए, कोई डाउट? हाँ राहुल बोलिए।
हेलो।
हाँ
सर ये कह रहा हूँ सर वो I S की वैल्यू सर वो, वो हर एक सन में मतलब ये सेम रहेगी?
हाँ, सभी में सेम रहेगी आईए की वैल्यू, क्योंकि बढ़ोतरी दर हो पिछले दशकों की लेते हैं ना इसमें। इस कोश, इस विधि में ही यही है कि पिछले जो कुछ दशक हैं उन दशकों की औसत बढ़ोतरी इसके ही साथ क्या करते हैं, गुणा करते हैं, उसी के आधार पर ले रहे हैं।
भाई तभी तो हम जानेंगे ना कितनी वृद्धि हो रही है। भाई जैसे पिछले पिछले पांच साल में, पिछले बीस साल में बढ़ोतरी हुई है, उसी रेट से अभी भी बढ़ोतरी होगी। जब वो इंक्रीमेंटल वाला आएगा, क्योंकि वहां पर तेजी के साथ वृद्धि होगी, क्योंकि वहां पर लोग माइग्रेशन भी करेंगे, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह आएंगे भी, दूसरी जगह से बसने के लिए लोग आएंगे, तो वो भी विधि बताएंगे। चलिए ओके, बाय बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हाँ, शाम को तीन बजे आपकी सोम की क्लास चलेगी, ठीक है, जेई की क्लास चलेगी सोम तीन बजे, सर आएंगे।